हाय गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वणकम, जय हिंद दोस्तों। कैसे आप लोग? मैं हूं आपका अपना डॉक्टर, DR NAVNEET KALRA। और आज मूड बहुत अच्छा नहीं है, <laughs> रीज़न फिर अगले वीडियो में बताऊंगा, लेकिन अ, इंडिया के लिए अच्छी खबरें हैं, खुशखबरियां हैं। और आज तो कई सारे डॉक्टर्स ने एक सवाल उठाया है, मास्क के ऊपर बातें होनी शुरू हो गई हैं कि मास्क को क्या अब हटा देना चाहिए। जी हाँ, और ये मैं छोटे-मोटे डॉक्टर नहीं हैं, बड़े-बड़े डॉक्टर हैं, अ, देश के जाने माने, जिन्होंने ये सवाल उठाना शुरू कर दिया है, अ, क्योंकि वक्त शायद आ चुका है। लेकिन अ, अगर ये देखें तो पुरानी गलतियों से तो हमें पता नहीं चलता कि ये कब दोबारा पलटी मार दे, <laughs> क्योंकि चाइना का माल है। एनीवेज, आज बात करूंगा एक नए सिम्टम की, अ, जो ज़्यादातर कोविड के पेशेंट में पाया जा रहा है, जो अभी एक नया सिम्टम बहुत ज़्यादा, इवन ये बताया जा रहा है कि 80% लोगों में सिम्टम पाया जा रहा है। ये ग्लोबल सिम्टम बता रहा हूँ, ना कि खाली इंडिया का जो सिम्टम पाया जा रहा है ज़्यादातर लोगों में, तो बताऊंगा। और, अ, कहाँ कहाँ पे वैक्सीनेशन कम हुआ है, कहाँ कहाँ पे ज़्यादा हुआ है। और एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है आज की गुड न्यूज़ में कि कोविशील्ड की डोज चेंज की जा सकती है। बताऊंगा, ये भी एक अपने आप में क्या बोलूँ, गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। जी हाँ, गोलमाल है भाई, सब गोलमाल। चलो शुरू करता हूँ आज की खबरें। आज की खबर ये है, पंद्रह सौ उनचास केसेस आए हैं बस, पच्चीस हज़ार एक्टिव केसेस जो पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट है टोटल केसेस का, और थर्टी वन डेथ हुई हैं। और हमारा जो रिकवरी रेट है 98.74 है। वीकली पॉजिटिव रेट और daily positive rate almost same है, पॉइंट फोर। वीकली डेथ जो हुई है 170 से भी कम हुई है, लेस देन 170, जो कि पिछले, अ, दो साल में सबसे कम है। ये रिकॉर्ड टूटा है दो साल का। और, अ, अगर वैसे ग्लोबली देखा जाए वर्ल्ड में तो केसेस 4% बढ़े हैं पिछले हफ्ते, लेकिन इंडिया में 40% तक केसेस कम हुए हैं इंडिया में। अ, ऐसा लगता है कि इंडिया में सबसे पहले शुरुआत हो चुकी थी इसकी, अ, बी ए टू की। अ, जो मा-, जो इस समय जो वेरिएंट माना जा रहा है पूरे वर्ल्ड में केसेस बढ़ने का, चाहे वो एशिया हो यूरोप हो, वो माना जा रहा है बी ए टू, जो ओमिक्रोन का एक टाइप है, सब वेरिएंट बी ए टू की वजह से। इंडिया में ये जब हमारे यहाँ अगर जीन सीक्वेंसिंग की क्वालिटी की बात की जाए तो मुझे हमेशा थोड़े डाउट रहते हैं, लेकिन हमारे यहाँ यही बताया गया था कि हमारे 75% केसेस बी ए टू के हैं। उड़ती उड़ती ये खबर ये भी आई है कई देशों में जहाँ B A one B A two का एक कॉम्बिनेशन नया वायरस आ रहा है, तो भारत में भी शायद डिटेक्ट हुआ है। हालांकि मेरे सूत्र अभी इसकी पुष्टि नहीं करते, पर ये कल खबर थी कहीं कि इंडिया समेत कई देशों में पाया गया है बी ए वन और बी ए टू का कॉम्बिनेशन, यानी एक नया वायरस। लेकिन चलो, डरने की ऐसी कोई बात है नहीं, है तो सब भाई बहन ही ना, ओमिक्रोन के ही भाई बहन है, तो कोई ख़ास फ़र्क नहीं है इनकी सीवियरिटी में। सीवियरिटी बहुत माइल्ड है, लेकिन फिर भी बच के रहना रे बाबा, बच के रहना रे, ठीक है। जी हाँ, बच के रहना रे बाबा, बच के रहना रे, बच के रहना रे बाबा, बच के रहना है। जी हाँ, बच के ही रहना है। अब एक ऐसी खबर के बारे में बात करने जा रहा हूँ जो बहुत ही कंट्रोवर्सी जिस पे हो सकती है। कोविशील्ड की डोज आपको पता होगा 12 से 16 हफ्ते के बीच में सेकंड डोज लगती है। अब उसको कम करके 8 से 16 हफ्ते किया जा सकता है। ये बताया जा रहा है कि एक तो बहुत सारे लोग वैक्सीन लगवाते ही नहीं सेकंड डोज जब से ओमिक्रॉन हुआ, और दूसरा ये माना जा रहा है कि जी बस क्या बताऊं क्या माना जा रहा है, क्यों नहीं माना जा रहा है, रीज़न क्या है। रीज़न यही है कि पहले वैक्सीन नहीं थी इसलिए गैप को ज़्यादा किया हुआ था। मुझे मुझे ऐसा लगता है कि वैक्सीन थी नहीं हमारे पास, अब वैक्सीन बची पड़ी है तो गैप को कम कर दो। क्या ये कारण है? पता नहीं भाई, मैं इसके मेरे सूत्र इसकी पुष्टि नहीं करते, मेरे सूत्र किसी की पुष्टि नहीं करते। मेरा सूत्र जो है वो सूत्र धार ही है बस, उसकी कोई अपनी कोई धार नहीं है, ठीक है। आप समझ गए होगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। कुल मिला के छोड़ो, ये तो एक कंट्रोवर्सी चलती आई है और पहले भी कई प्रदेशों के डिमांड करी थी, इवन कोर्ट में भी केस गया था जी कोविशील्ड की जो आप इसको आपने इतने हफ्ते बड़ा कर रखा है, इसके सेकंड डोज और फर्स्ट डोज के गैप को इसको कम किया जाए, तब सरकार ने मना कर दिया था। ये बोला था कि हम देख रहे हैं, ऑब्जर्व ऑब्जर्व करे गए कर रहे हैं, हमें अभी ऐसा नहीं लगता कि उसका गैप कम करने का कोई फ़ायदा है। अब वही सरकार यहाँ पर कह रही कि शायद कम किया जा सकता है, बारह से सोलह हफ्ते के बजाय आठ से सोलह हफ्ते हो सकता है। चलो कोई बात नहीं, कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, वड्डे लोग वड्डी गल्लां। और 81 परसेंट जो 15 साल से ऊपर हैं वो फुल्ली वैक्सीनेटेड हो चुके हैं। लेकिन आज आपको एक चीज़ बताता हूँ कि सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन कहाँ पे हुआ है इंडिया में। इंडिया में जो सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन हुआ है वो हुआ है नंबर वन आंध्रा, जम्मू कश्मीर, हिमाचल। ये तीन प्रदेश हैं जहाँ पे 100 परसेंट वैक्सीनेशन हो चुका है। तीन, आंध्रा, जम्मू कश्मीर और हिमाचल। उसके अलावा तेलंगाना और गुजरात, जो ये टॉप फाइव प्रदेश हैं। नीचे से देखें तो सबसे नीचे में है <laughs> भाई सब गड़बड़ ही गड़बड़ है, घोटाला ही घोटाला है। नीचे वालों में झारखंड है, नॉर्थ ईस्ट है, अगर आसाम को निकाल दे आसाम में अच्छा हुआ है, बिहार है और महाराष्ट्र भी शायद उसमें ही है। चलो एनीवेज, महाराष्ट्र के मेरे सूत्र आज पुष्टि नहीं करते। <laughs> आज मेरा सूत्र सोया हुआ है, किसी चीज़ की पुष्टि कर ही नहीं रहा है। लेकिन पहले आज के केसेस बता दूं फिर आगे बढ़ता हूं, और जो बहुत ज़रूरी एक खबर आपको मुझे बतानी है, ठीक है। केरला में आए हैं करीब पाँच सौ छियानवे केसेस, महाराष्ट्र में 113, कर्नाटका में 109, तमिलनाडु में छप्पन, आंध्र प्रदेश में 49, यूपी में सिर्फ 11, वेस्ट बंगाल में फिर 45, दिल्ली 97, एक डेथ हुई है, ओडिशा 45, राजस्थान 32, गुजरात 22 और छत्तीसगढ़ सॉरी एमपी बाईस और हरियाणा इकहत्तर और बिहार तीन, तेलंगाना पैंतीस, पंजाब अट्ठारह, आसाम चार, झारखंड, सॉरी, जम्मू कश्मीर सत्ताईस, झारखंड चार, उत्तराखंड बारह, हिमाचल अठारह, लद्दाख तीन, नागालैंड ज़ीरो, गोवा पाँच, Mizoram one twenty three, Puducherry one, Manipur one, Tripura zero, Andhra zero, Sikkim चार। वैक्सीनेशन यहाँ पे सब कम हुआ नॉर्थ ईस्ट में, और केसेस भी सबसे कम यहीं पे है। कोई कहानी समझ में आ रही है? नहीं आ रही ना? ये ऐसी कहानी है भाई साहब, फिर बोलूँगा, गोलमाल है भाई सब गोलमाल है, अरे सीधे रास्ते की ये टेढ़ी सी चाल है, सीधे रास्ते की ये टेढ़ी सी चाल है। कोरोना की ये चाल जो है बड़ी गोलमाल है। आ, इधर हमारे काफ़ी आज बड़े बड़े डॉक्टर्स और हमारे डॉक्टर एन के अरोड़ा जो नीति आयोग के अध्यक्ष हैं, उन्होंने बोला है कि सेक फोर्थ वेव कोई सीवियर वेव, कोई बड़ी वेव आने के चांसेस ना के बराबर हैं। और ये तो हम भी कह रहे हैं, जब तक कोविड का वो बड़ा म्यूटेशन ना आ जाए, ये जो ओमिक्रोन के छोटे मोटे वेरिएंट आ रहे हैं ना, वन टू थ्री फोर, इनसे कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि ये सिर्फ इन्फेक्शन कर सकते हैं, ज़्यादा सीरियस पेशेंट नहीं होंगे, तो ये एक अच्छी बात है। और जब तक कोई बड़ा म्यूटेशन नहीं होता, कोई मेजर म्यूटेशन नहीं होता, major of mutation of concern जो डब्ल्यू एच ओ जब तक घोषित नहीं करता, तब तक अभी लगता है कुछ नहीं होने वाला है। अब मैं बात करता हूँ एक नए सिम्टम पे। नया सिम्टम क्या है? नया सिम्टम जो बताया जा रहा है, जो अभी पेशेंट आ रहे हैं, उनमें नाक का बहना, ठीक है, नाक का बहना, रनिंग नोज, ये एक बहुत बड़ा लक्षण आ रहा है बाकी लक्षणों के साथ। ये लेटेस्ट जो लोग ऐप पे डालते रहते कि हमारा लक्षण ये है, तो वहाँ से ये खोज की गई कि आज की डेट में अब नया लक्षण में एक नाक का बहना भी ऐड हो गया, जबकि पहले ऐसा नहीं था। नाक का बहना और पानी निकलना, कभी वो पतला भी हो सकता है, गाढ़ा भी हो सकता है, ठीक है। तो ये एक नया सिम्टम बताया गया है इसके बारे में। और क्या बताऊं मैं, अब बूस्टर डोज की बातें भी उठ रही हैं। मुझे लगता है वैक्सीन कुछ ज़्यादा ही बच गई है अब। अब बूस्टर डोज की बातें भी उठ रही हैं कि क्यों ना एज को पैंसठ साल से कम कर दिया जाए। ये देखा गया है कि बूस्टर डोज लगाने से बहुत सारे लोगों को बहुत फ़र्क पड़ता है, वह क्योंकि एक वैक्सीन छः से आठ महीने तक काम करती है। मतलब हमारी सारी योजनाएं ना टाइम के हिसाब से चल रही हैं, अवेलेबिलिटी के हिसाब से, भाई कितनी बची हुई है उसके हिसाब से सब कुछ चेंज होता रहता है। ज़्यादा बच गई तो थोड़ा चेंज कर दो, कम बच गई तो थोड़ा फिर चेंज कर दो। क्या करें यार, ये वो भी अपनी जगह ठीक है, हम भी अपनी जगह ठीक है। हिंदुस्तान है ना, इतनी तो पॉपुलेशन है, करें क्या।
इस पॉपुलेशन के हिसाब से चलना पड़ता है कि हर समय देखो, मुझे भी लोग बोलते हैं कि सर आप अपना स्टेटमेंट चेंज करते रहते हो, ये करते रहते हो, कभी कहते हो नहीं आएगी, कभी कहते आएगी, कभी कहते हो कम आएगी। स्टेटमेंट चेंज होते हैं, प्रायोरिटीज़ चेंज होती हैं वक्त, क्योंकि ये कोरोना एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में आप कभी भी हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो सकते। तो आपके स्टेटमेंट, आपके स्ट्रेटजी जो होती है वो चेंज होती रहती है अकॉर्डिंग टू कोरोना। तो उसी को देखते हुए शायद सरकारें भी अपना अपना ये जो, हालांकि मुझे लगता है सरकार पहले भी कर सकती थी बूस्टर जल्दी और बाकी चीज़ें, लेकिन शायद उसको लगता था कि शायद वैक्सीन की कमी ना पड़ जाए। अब ये हाल है कि काफ़ी लोग ऐसे भी बचे हैं जिन्होंने सेकेंड डोज लगवाई नहीं है, उनको ओमिक्रॉन हो गया, वो खुश हो गए, सर हमें तो लग गई, हमारा तो एक नेचुरल क्या बोलते हैं उसको वैक्सीनेशन हो चुका है। तो मेरे हिसाब से सेकेंड डोज लगवा लेना चाहिए जिसने नहीं लगवाई है। और सरकार क्या बूस्टर डोज पैंसठ साल से कम लोगों में लगाएगी, देखने वाली बात होगी, ये सब डिपेंड करता है। <laughs> फिर वही बोलूँगा वैक्सीन है या नहीं है, बच गई है तो लगा दो, है बड़े लोग बड़ी गल्ला, है ना। पर एनीवेज ये था आज का टॉपिक। मन थोड़ा मेरा दुखी है, उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा और क्यों दुखी है वो भी बताऊंगा। आज ज़िंदगी का आपको एक कड़वा सच बताऊंगा, बहुत ही कड़वा सच, ठीक है। चलो thank you. Show must go on, show चलते रहना चाहिए, शो रुकना नहीं चाहिए, बस इतना ही बोलूँगा। दिल उदास हो या दिल अच्छा हो, बुरा हो, कैसा भी हो, शो चलते रहना चाहिए। यस, शो चलते रहना चाहिए। Bye, thank you.